मोस्ट वेलकम मेरे नई वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं पठान फिल्म को लेकर बात करने वाले हैं। पठान फिल्म को रिलीज हुए एक महीना हो चुका है, तो एक महीने बाद जो पठान फिल्म है उसको लेकर कितना क्रेज़ है और पठान फिल्म कितना कमा रही है, इस चीज़ को लेकर बात करने वाले दोस्तों। बॉलीवुड की अंतिम उम्मीद शाहरुख खान है। शाहरुख खान की फिल्म ने ही एक हज़ार करोड़ का कलेक्शन किया है, कारोबार किया है और डूबते हुए बॉलीवुड को बचाया है। क्या आप इस बात से सहमत हैं या नहीं है? उसके बाद देखें तो पिछले एक महीने से लगातार थिएटर में बहुत अच्छा कारोबार कर रही है पठान, जो कि बॉलीवुड के लिए बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि अक्सर लोग ये कहते थे कि बॉलीवुड तो ख़त्म हो गया है, लेकिन दोस्तों बहुत ही बहुत बॉलीवुड की शान बचा रहे हैं, एस आर के बता रहे हैं। आप देखें इस पिछले एक महीने के अंदर बहुत सारी मूवी आ चुकी है। शहज़ादा, शहज़ादा की क्या हालत हुई आप सबको पता है। उसके बाद आज जो फिल्म रिलीज हुई है सेल्फी, लेकिन सेल्फी की हालत भी बिल्कुल ही ख़राब है। तो दोस्तों उम्मीद सिर्फ और सिर्फ एस आर के है से है। अब हम बात करते हैं कि एस आर के की जो फिल्म पठान है उसने थर्टीन डेज तीसवें दिन कितनी कमाई की है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एक करोड़ रुपए इसने हिंदी वर्जन में कमाए, वहीं पर दो लाख रुपए इसने तेलुगु से कमाए। ये कलेक्शन तीस दिन के बाद अच्छा कहा जा सकता है। अगर हम बात करें पाँच सौ बीस करोड़ सोलह लाख रुपए टोटल अभी तक भारत में कमा चुकी है दोस्तों। हिंदी वर्जन से इसने कितने कमाए तो पाँच सौ दो करोड़ दस लाख रुपए कमा चुकी है दोस्तों। अपने आप में हिस्ट्री, अपने आप में रिकॉर्ड है। अब अपने पास टारगेट है पाँच सौ ग्यारह करोड़। जी हाँ, जब ये हिंदी वर्जन के अंदर पाँच सौ ग्यारह करोड़ कमा लेगी तो बाहुबली की रिकॉर्ड वो क्रैक कर देगी। और दोस्तों ये होगा, निश्चित ही होगा, ये आप लिख लीजिए। उसके बाद हम बात करते हैं तेलुगु से फिल्म ने बारह करोड़ अट्ठाईस लाख रुपए कमाए, वहीं पर तमिल से इस फिल्म ने पाँच करोड़ अठहत्तर लाख रुपए कमाए हैं। तो आप कल्पना कर सकते हैं कि इस फिल्म ने अब तक हिंदी से पाँच सौ दो करोड़ रुपए कमा लिए हैं। अगर नौ करोड़ रुपए फिल्म और कमा लेती है तो बाहुबली का जो रिकॉर्ड है उसको क्रैक ये फिल्म आराम से कर देगी। बाकी आप सभी जानते हैं कि ऐसा करेगी क्योंकि ये संभव भी है। बाकी अभी जो फिल्म है उसका कलेक्शन बढ़ रहा है, उसके बाद, उसके बाद फ्राइडे, सैटरडे और संडे इस दिन तो फिल्म बहुत ही अच्छा करेगी। और ऊपर से जो फिल्म आ रही है, कोई भी ऐसी फिल्म नहीं आ रही है जो पठान को टक्कर दे इसके। तो मुझे लगता है कि ये फिल्म पाँच सौ ग्यारह करोड़ क्या पाँच सौ बीस करोड़ तक भी जा सकती है। दूसरी हम बात करें, अभी शहजादा आई थी और सेल्फी आई है, एंटमैन आई थी, ये तीनों की तीनों फिल्में और छोटी मोटी और फिल्में थी वो सारी ब्लास्ट हो चुकी हैं, क्योंकि अब तक पठान बहुत अच्छा कारोबार कर रही है। तो दोस्तों क्या आप सोचते हैं कि ये जो अपनी फिल्म है एस आर के की जो फिल्म है ये पाँच सौ ग्यारह करोड़ रुपए कमाकर बाहुबली के रिकॉर्ड को तोड़ेगी या नहीं तोड़ेगी? अब सबसे बड़ी बात यही है। बाकी फिल्म ऑलरेडी पहले ही एक हज़ार करोड़ का तो कलेक्शन कर चुकी है। और सबसे बड़ी जो उम्मीद हमें है वो है इस फिल्म अर्थात आने वाली फिल्म जवान, जो सबसे बड़ी आशा की किरण है। मुझे लगता है कि वो फिल्म पंद्रह सौ से दो दो हज़ार करोड़ का कारोबार करेगी। बाकी आप क्या सोचते हैं? अगर आप एस आर के के फ़ैन हैं तो लाइक तो आप करेंगे। फिर मिलते हैं किसी प्रकार के वीडियो को लेकर।